आज मैं आपको PSA के बारे में बताने जा रहा हूँ PSA बैसिकली एक ब्लड टेस्ट है जो प्रोस्टेट कैंसर स्क्रीनिंग के लिए यूजली यूजली ये प्रोस्टेट से सिक्रीट हुआ जाता है और ब्लड में इसकी एक बहुत कम मात्रा नॉर्मली पाई जाती है लेकिन प्रोस्टेट कैंसर में इसकी मात्रा बढ़ सकती है पर प्रोस्टेट कैंसर ही इसका बढ़ने का एक मात्रा कारण नहीं है बहुत सारे और भी कारण हैं bueno parnik का इन्फक्षिन हो जाना कैसे कि प्रोश्टेट का इन्फट्रीन हो जाना पेस यह रस्ते में चाई за मंको ना या एस्ट्रूमेंट ड़ना या फिर प्रॉश्ट्रीक का इंफ्लमेशन हो जाना इन सब के कारण भी पीयस से बढ़ सकता है एक अत्ली साइन भी हो सकता है.